गावी गावा में करेंट की चपेट में आने से विवाहिता की हुई मौथ मचा हड़कम गंभीर पुर्थानाक्शेतर के गाव। बिजली के करेंट लगने से एक विवाहिता की मौथ हो गई सुचना पर पहुँची गंभीरपूर की पुलिस ने शव का पंजनामा बनाकर पोश्ट मार्टम के लिए भेज दिया मिली जानकारी के मुताबिक गंभीरपूर थानाक चेतर के गवरी गाव निवासी काजल उम्र 26 साल पतनी विकास उर्फ हवलदार सुबह लगबग साड़े-दस बजे नहाकर अपने कमरे में गई और बाल सुखाने के लिए फर्राटा पंखा लगाकर बिजली के बोर्ड में लगा ही रही थी किसी बीच वो करेंट की चपेट में आ गई और मौके पर ही उसकी मौत हो गई घर में किसी के न रहने के कारण किसी को पता नहीं चला दो बाहर लगबग 12 बजे पड़ोस की एक महिला जब उसके घर गई तो देखी कि वो मिरित अवस्था में पड़ी हुई है इसके बाद उस महिला ने आस पास के लोगों को बुलाया और मौके पर पहुँचे गवरी गाउं के परदान गुफरान आमद ने गंबीर पुर थाना पुलिस को इसकी सूचना दी पुलिस ने शव को पंचनामा बना कर पोश्ट मार्टम के लिए भेज दिया मिर्तका का एक दो औरच का पुत्र है और मिर्तका दो माँ की गर्बवती थी उसका पती हवलदार मुंबई में रोजी रोटी के लिए कार करता है उसके घर पर कोई नहीं था मिर्तका के पिता अर्विंद पुत्र रामलखन निवासी धरनी पुर विसया थाना गंबीर पुर ने इस संबंद में गंबीर पुर थाने में तहरीर दी है दोस्तों हमारे साथी पदमाकर मिश्रा की यह रिपोर्ट कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताएं और अगर नए हो तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लें अगर खबर पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना न भूलें झाल को सबस्क्राइब आगर खब ए साथी झाल को सबस्क्राइब जरूर जरूर भूलें